Hello everyone, welcome to my channel. So इस वीकली ज़ोडिएक रीडिंग में हम Capricorn यानी कि मकर राशि वाले लोग लिए देखेंगे कि उनका ये जो वीक है वो कैसा रहेगा, कौन कौन सी एनर्जीज आपके सराउंडिंग में रहेंगी, साथ में जो भी एडवाइस होगी आप लोग के लिए मैं वो भी आपको देने की कोशिश करूँगी। तो शफल कर लेते हैं कार्ड्स। Capricorn, मकर राशि, eight of cups, knight of wands, hmm, page of cups, okay, queen of swords, hmm, okay. So इस वीक की एनर्जीज टू ऑफ सॉर्ड्स। यहाँ पे ना मैं आपको बताऊं, थोड़ा सा आप लोग परेशान हो किसी चीज़ से, हो सकता है आपको मूव ऑन करना पड़ रहा है, um, किसी चीज़ से भी हो सकता है, ये किसी पर्सन से भी हो सकता है। ऑल्सो ये भी हो सकता है कि किसी वर्क से, जैसे कि आपने कहीं पे बहुत टाइम तक जॉब करा हो, अभी आप उस जॉब को छोड़ के कोई नई नई जगह शिफ्ट हो रहे हो, किसी नई जॉब के लिए जा रहे हो, तो थोड़ा सा आप इमोशनल फील कर सकते हो। थोड़ा सा जो चीज़ें जिनसे आपको अटैचमेंट है उनसे लेट गो करने में ना थोड़ी सी मुश्किलें आपको आ रही हैं। लेकिन ये जो भी चेंज आपकी लाइफ में हो रहा है, ये जिससे भी आप मूव ऑन कर रहे हैं, चाहे ये मूव ऑन आप किसी पर्सन से ही क्यों ना कर रहे हो, आपके अच्छे के लिए ही हो रहा है, आपके बेटर के लिए ही हो रहा है। और साथ में इस वीक की एनर्जीज कुछ ऐसी हैं कि हम्म काफ़ी सारी चीज़ें आप लोग की लाइफ में चल रही हैं, बहुत ज़्यादा मिक्स्ड इमोशन वाली यहाँ पे एनर्जीज है। ऐसा होगा कि कभी तो आप जैसे मूड स्विंग्स कहते हैं ना, तो इस वीक आपके थोड़े से हो सकते हैं। जैसे कभी तो आप बहुत अच्छा अच्छा फील करेंगे, कभी आप बहुत खुश रहेंगे, कभी आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाएंगे और कभी आप थोड़ा सा लो हो जाएंगे। ऐसी इस वीक की यहाँ पे एनर्जीज हैं। साथ में यहाँ पे पता नहीं वाटर वाटर बहुत ज़्यादा एनर्जीज हैं वाटर की, तो यहाँ पे कहा जा रहा है पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, अपने इमोशंस का थोड़ा सा ख्याल रखें। वाटर हमेशा इमोशंस को बताता है, तो इमोशंस का आपको ख्याल रखने के लिए कहा जा रहा है कि किसी भी चीज़ को ना लेके ओवर इमोशनल ना हो। आप किसी से प्यार करते हो, किसी के लिए बहुत ज़्यादा फीलिंग्स है, वो अच्छी बात है, लेकिन वो आपकी वीकनेस नहीं बननी चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा अटैचमेंट वहाँ पे नहीं होना चाहिए। आपके वर्क की बात करूँ तो आपको काफ़ी सारी, मुझे ऐसा लगता है जैसे अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली हैं। कोई दूर से आपकी सिटी से, दूसरी कंट्री से, कहीं से बाहर से अपॉर्चुनिटी आने वाली है और आप उसको जस्ट बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो उस काम को करने के लिए, उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए। जैसे यहाँ पे कहा जा रहा है पॉजिटिव आपको रहना है, पॉजिटिव एटीट्यूड आपको एक फॉलो करना है, नेगेटिव नहीं होना है। एक और चीज़ यहाँ पे है कि किसी को भी लेके बहुत ज़्यादा जजमेंट्स आपको नहीं देने हैं कि आप किसी पर्सन से मिले बिना ही, किसी पर्सन को जाने बिना ही आप अपने जजमेंट्स देने लगें, तो ऐसी एनर्जीज आपको नहीं रखनी है। पता नहीं ये मैसेज मुझे किसके लिए मिला। क्वीन ऑफ सोर्ड्स की यहाँ पे एनर्जी है, तो कह रहा है कि बहुत ज़्यादा टफ टाइम आपने देखा है, हो सकता है कि इसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो गए, बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना कि खुद को कठोर बना लेना, खुद को हार्ड बना लेना, ऐसी यहाँ पे सिचुएशन मुझे नज़र आ रही है। एक चीज़ आप, ये जो कार्ड मुझे यहाँ पे मैसेज दे रहा है कि ये जो भी आपने जिस भी चीज़ से आपने मूव ऑन करा है, जिस भी चीज़ से आप मूव ऑन कर रहे हो, उसके लिए परेशान नहीं हो। कुछ टॉक्सिक लोग थे आपकी लाइफ में जिनकी वजह से आप परेशान होते थे, तो कुछ चीज़ों को कट कर देना, कुछ चीज़ों से आ, अलग हो जाना ही बेहतर होता है हमारे लिए। तो ऐसी यहाँ पे एनर्जीज़ हैं कि परेशान नहीं होना है, इस वाली एनर्जीज़ में नहीं रहें और अपनी खुशियों का ख्याल रखें। हो सकता है कि इस वीक आप किसी को प्रपोज़ करने का सोच रहे हो, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करने का सोच रहे हो, या फिर अगर आप ऑलरेडी भी रिलेशनशिप में हो तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि रिलेशनशिप को बोरिंग नहीं बनाइए। आप छोटी छोटी चीज़ें करिए कि आप आपके पार्टनर को खुश रख सकें, कुछ सरप्राइजेस देना, कुछ गिफ्ट्स देना, तो ऐसी चीज़ें कि आपके रिलेशनशिप में ना जो एक फ्रेशनेस होती है वो बरकरार रहे। तो यहाँ पे ऐसी एनर्जीज कही जा रही हैं। और दूसरी चीज़ कि अगर किसी को आपको आपकी फीलिंग्स एक्सप्रेस करनी है तो कर दीजिए, यही यहाँ पे कहा जा रहा है, ज़्यादा लेट नहीं करिए, आप कर दीजिए। ओके, सो अभी देखते हैं आप लोगों के लिए और क्या कार्ड्स हैं। Capricorn, मकर राशि। ओके, सो यहाँ पे दो कार्ड्स एक साथ आ गए हैं, एक्शन एंड कॉन्ट्रैक्ट। मैंने अभी यही कहा कि अगर आपको आपकी फीलिंग्स किसी को एक्सप्रेस करनी है तो डिले नहीं करिए, एक्शन ले लीजिए। एक्शन आपको इस वीक लेने हैं। नाइट ऑफ वॉन्ड्स भी एक्शन की ही एनर्जी है। सो, और ज़्यादा मतलब कहते हैं ना हाथ पे हाथ रख के बैठना, और ज़्यादा बैठना नहीं है, एक्शन ले देना है, चीज़ों को लेट को कर देना है जिन्हें करने की ज़रूरत है आपकी लाइफ से। दूसरी चीज़ यहाँ पे हो सकता है कि कोई पर्सन आपसे कमिटमेंट चाह रहे हो आपके रिलेशनशिप के लिए या शादी के लिए, तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि देखो एक्शन लो, या तो आपको उस रिलेशनशिप को एक्सेप्ट करना है तो आप एक्शन लो, और अगर आपको वहाँ से मूव ऑन करना है, ठीक है, तो आप एक्शन लो। लेकिन बेसिकली कुछ ना कुछ डिसाइड करने के लिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि और ज़्यादा सिचुएशन को ना लटकते हुए, हैंग करते हुए नहीं छोड़ो, एक्शन आप लीजिए। ओके, कुछ लास्ट गाइडेंस ले लेती हूँ मैं आप लोग के लिए। Capricorn, मकर राशि।
Receptivity. Allow yourself to receive. This will increase your intuition, energy and ability to give to others. तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि एक रिसीविंग मोड पे आपको रहना है, ठीक है। और रिसीविंग मोड पे रहने से मतलब है कि अगर कोई पर्सन आपकी हेल्प के लिए आ रहा है एंड आप उसे ना कर दे रहे हैं तो वो चीज़ आपको नहीं करनी है। अगर कोई आपकी हेल्प करना चाहता है जेन्युइनली तो आप उनकी हेल्प ले सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप अपने ऊपर ही लो, या फिर ऐसे समझो कि आ, हमें किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है, हम सब अपने आप कर लेंगे, तो ऐसा नहीं है। आप एडवाइस ले सकते हैं, आप हेल्प ले सकते हैं जहाँ आपको ज़रूरत पड़े। ओके, सो इस रीडिंग के लिए इतना ही। मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।